यह यमुना खादर का इलाका है जहां पर इस वक्त मैं हूँ और रात के तक्रीबन दो बजने को है मेड़क के टढ़राने की आवाज आ रही है यहां पर और यमुना का पानी ठीक मेरे आगे आ पहुचा है इतना करीब हूँ मैं उस पानी के उस बार के पानी से कि मैं अब आपको उसके करीब ले जाकर दिखाऊंगा भी कितना भयावह रूप ले चुका है और यहां पर एक मजार है पीर बाबा की कैसे उसको अपने आगोश में ले चुका है वो तस्वीरें इस रात को इस खौफनाक रात को किस किस्म की है उसको मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ और वहीं लेकर चलने जा रहा हूँ वहाँ पर लोग भी फसे हुए है जो यहां से दिखाई दे रहा है हमें वहाँ पर लोग भी हैं इस रात की रोशनी में जो थोड़ी बहुत है उन्होंने अपने हाथों में मुबाइल की रोशनी शायद की हुई है और ये देखी आप ये पानी यहां तक आप पहुचा है बगल में यमुना बह रही है और पानी यहाँ तक आप पहुंच आए, यह दिखिए आप, हातों में लाइट स्ली वी है उन्हें, एक गेट दिखाई दे रहा है यहाँ से, और यह पानी यहाँ पर मैं ज़रू कहूंगा कि दिखियें, यह बाढ का पानी है, यमुना बढ़ी हुई है, उसका पानी आपको इस बाड में और वो भी देश की राजदानी दिल्ली का ये आप लोगों के लिए देख लेना बहुत ज़रूरी है ये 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 गेट है और मजार यहां पर बताई गई है कुछ लोग है यहां पर ये क्या जगह है आप लोग रात को क्या जगह है ये कंचन कुझी निकट कंचन पड़ता ये गेट के भीतर ये कौन सी जगह है ये ये रहीम सा कादरी पीर बाबा है पानी यहां पर बढ़ता चला रहा है और ये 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 देखिए हाथ में लाइट री हुए जो बाबा है ये ही रखवाली करते हैं यह यह केर टेकर हैं यहां पर आप इनको देख और ये इस दरगा में पानी भर चुका है ये मुना का बड़ी हुए ये मुना का पानी यहां पर बर चुका है ये आप देखिए तो ये ये हाला थे इस वक्त इस रात को और इसलिए हम कह रहे हैं कि ये खौफनाक रात है इसलिए हम कह रहे हैं कि ये डरावनी रात है और य दिल्ली पर भारी है यह उसका सबसे बड़ा उदाहरण हम आपको दिखा रहे हैं यह मुनागा रका रिलाका है पानी बरता चला रहा है हमारे देखते देखते हमारे कदमों के पास तक पानी आगया है और यहां पर जो लोग हैं इस मजार के आसपास। जो रहते और इनके परिवार के जो लोग हैं उनको हमने देखा वो किनारे खड़े हैं अब उनके पास हम चलेंगे और उनसे बात करेंगे देखेंगे कि उनके पास क्या इंतजाम है इसके अलावा अद्सक्राइब कि यह पाणी यमौना कादर का इलाका है पीछे दरगाँ है जिसकी भात कर रहे थे और यह वहां के कीयर्टेकर एक किया नाम है आपका इमामुत दिनाम है मेरा यह पानी पर कबसे यह मैं उलेत ऑज़े से और driving मेराived प्रशासन का कोई आदमी आया था किसी ने निकाला आपको यहां से करेंगे की पानी घटे कोई कोई मदद आपको प्रशासन से नहीं मिली कोई मदद नहीं मिली एक बर इनके परिवार के पास हम चलेंगे जहां पर थोड़ी दूरी पर किनारे पर कॉलोनी के लोगों ने मदद से इनको पहुंचाया है और उनसे भी बात करेंगे आई दिल्ली के लिए रात काली है अभी हम सामान देखिया यह जो ग्रियस्थी का सामान है ऐसे लाके आनन फानन में अफरा तफरी में ऐसे रखा गया है यहां पर ऐसे पानी यहां भी आ सकता है इसमें भी को इहरानी की बात नहीं होगी जो यहां के टिकर है उनकी पतनी है यह और उनके चार बच्चे हैं यह और यह एक जो खाट है इस पर इन्होंने रात को शरंड ली हुई है रात के दो बच चुके हैं, पानी बढ़ता चला रहा है, मुसीबत है, कब आपको पता चला, कब आपको वहाँ से बाहर निकाल के लाया गया। साड़े नो बजे रात को, उसे पहले आपको अंदाज़ा था कि यह मुना ऐसे बढ़ रही है। कि साड़े यहीं बाहर लाके खिलाया ने शाट वजे खाया ताम अचा, यह बता हो विटा, कितनी दिन तक ऐसे रहえば है तरम वे पोड़ spiritual यह हो सकता है कि हपते बर रहना पड़ जाए यारो इसके लिए देखे यह आलम है यहाँ पर और जो केटे करें यहाँ पर उनसे ही आप पूछ लेते हैं यह दरगा की स्थिति अगर ऐसे ही बनी रही तो आप ऐसे ही रहेंगे यहाँ यहार इसके लिए मजबूरिये रहना पड़ेगा जब हम 36 साल यहां रहते रहते हो गए निकिंशेवादार कटे क्या करेंगे आप इनतजार कपरेंगे कि पानी रिसीट करें घते हैं है कि इससे पहले भी कई आ आ चुका है इतना ही इतना है एश्य ही करा कलोनीवाले साथ देते यह आ प्रसासन के लोगों कोई साथ नहीं दिया है यह चिंता की बात है यह फिक्र की बात है यहमुना खादर से कैम्रा पॉसंपं सीके साथ मैं राजय इन्हते ओट